हेलो, जय हिंद दोस्तों, आशा करते हैं आप स्वस्थ होंगे। मैं विवेक अपने इस यूट्यूब चैनल Current Mirror में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज मैं दिल्ली सल्तनत, जो कि मध्यकालीन इतिहास का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है, उससे संबंधित सौ महत्वपूर्ण प्रश्न लेकर के आया हूं, जो एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं। उसी का आज पार्ट वन में डिस्कस करूंगा, यानी कि फिफ्टी क्वेश्चन इस वीडियो में डिस्कस करूंगा आपके साथ में। और ये क्वेश्चन सारे के आपके आने वाले एग्जाम जैसे कि यूपीपीसीएस प्री, यूपीएसआई और दिल्ली पुलिस, एसएससी, एनटीपीसी, इन सब के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप इस वीडियो के साथ बने रहें, आपको इससे बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो बढ़ते हैं अपने इस वीडियो की ओर। बात कर लेते हैं सबसे पहले मध्यकालीन भारत के इतिहास की। तो हमने बताया मध्यकालीन भारत के इतिहास का एक महत्वपूर्ण चैप्टर है ये। और इसमें अगर बात करें दिल्ली सल्तनत की, तो दिल्ली सल्तनत में कम से कम पाँच राजवंश आए थे। सबसे पहले ममलूक राजवंश आया, उसके बाद खिलजी राजवंश आया, उसके बाद तुगलक राजवंश आया, फिर सैयद राजवंश आया, फिर अफगान लोधी राजवंश आया। मतलब ममलूक राजवंश जो था वो बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक चला, और खिलजी राजवंश बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक चला, तुगलक राजवंश तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक चला, सैयद राजवंश चौदह सौ चौदह से चौदह सौ चौदह से लेकर के चौदह सौ इक्यावन तक चला, और अफगान राजवंश जो था चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक चला। कहने का मतलब ये मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि मैं ये वीडियो को आपके साथ ऑब्जेक्टिव के रूप में डिस्कस करूँगा, लेकिन मैं डिटेल में बता रहा हूँ ये आपको कि ये पांच राजवंश जो आए थे दिल्ली सल्तनत के, और इनका सीक्वेंस कभी कभी एग्जाम में पूछ देता है कि बताइए कौन सा राजवंश किस क्रम से आया था। तो आप याद रखेंगे ममलूक राजवंश जो था वो बारह सौ छह से बारह सौ नब्बे तक, खिलजी राजवंश बारह सौ नब्बे से तेरह सौ बीस तक, तुगलक राजवंश जो था तेरह सौ बीस से चौदह सौ चौदह तक, और सैयद राजवंश चौदह सौ चौदह से चौदह सौ इक्यावन तक, ठीक है। और अफगान लोधी राजवंश जो था चौदह सौ इक्यावन से पंद्रह सौ छब्बीस तक, ये पांच राजवंश आए थे। और आपसे यहाँ से सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन एक ये बनता है, बताइए दिल्ली सल्तनत पर सर्वाधिक समय तक किस राजवंश ने शासन किया है? तो आप, आपका याद आंसर होगा तुगलक राजवंश ने शासन किया। इसने लगभग चौरानवे वर्षों तक दिल्ली सल्तनत पर शासन किया था। किसने? तुगलक राजवंश ने। तो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन यही बनता है कि बताइए दिल्ली सल्तनत पर सर्वाधिक समय तक शासन करने वाला कौन सा वंश था? तो तुगलक राजवंश था। दूसरा अगर पूछा जाए तो दूसरे नंबर पर आपका आपके तरीके से मुगल क्या बोलते हैं ममलूक राजवंश यानी गुलाम राज गुलाम वंश था, जो कि चौरासी वर्षों तक जिसने शासन किया। और उसके बाद लोधी राजवंश था और इसने लगभग छिहत्तर वर्षों तक शासन किया था, मतलब एक तरीके से दिल्ली सल्तनत पर, ठीक है। और गुलाम वंश ने इसने लगभग चौरासी वर्षों तक शासन किया था, आप याद रखेंगे। तो इतने तीन याद रखें कि सर्वाधिक समय तक दिल्ली पर शासन करने वाला तुगलक वंश था, उसके बाद अगर देखा जाए दूसरे नंबर पर तो गुलाम वंश, तीसरे नंबर पर लोधी राजवंश था, ठीक है। और चौथे नंबर पर सैयद था जो जिसने छत्तीस वर्षों तक शासन किया। और लास्ट में आया था, लास्ट में सबसे आता खिलजी, जो कि जिसने तीस वर्षों तक ही दिल्ली सल्तनत पर शासन किया था। तो ये तो मैंने आपको दिल्ली सल्तनत के विषय में कुछ डिटेल में बता दिया। आप चलते हैं अपने क्वेश्चन की ओर, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, ए, मैं डिस्कस करने वाला हूँ आपके साथ में। तो बढ़ते हैं। आ, इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि मोहम्मद गजनवी, आ, मैंने इसमें इस वीडियो में गौरी और गजनवी दोनों को शामिल कर लिया है दिल्ली सल्तनत के साथ ही। तो एक तरीके से ये mediaeval history की बिगनिंग है, दिल्ली सल्तनत तक आपके साथ में डिस्कस करूंगा मैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है, महमूद गजनवी के साथ भारत आने वाला मुस्लिम विद्वान कौन था? तो ऑप्शन में है इब्न बतूता, अलबरूनी, अमीर खुसरो, फरिश्ता। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जानते हो क्या हो जाएगा? अलबरूनी। मतलब महमूद गजनवी जो कि एक हज़ार ईसा पूर्व आया, एक हज़ार ईस्वी में आया था, इसने सर्वप्रथम पंजाब के शासक जयपाल पर आक्रमण किया था, ठीक है। तो ये इसके साथ में एक विद्वान आया था, मुस्लिम विद्वान, उसका नाम क्या था पूछ रहा है, तो उसका विद्वान था वो मुस्लिम विद्वान था अलबरूनी। बहुत ही फेमस नाम है दोस्तों और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं अलबरूनी से। आपको बता दें ये अलबरूनी प्रथम मुसलमान था जिसने पुराणों का अध्ययन किया था और ये संस्कृत का एक महान, एक प्रकांड विद्वान था, एक धर्मनिरपेक्ष धर्मनिरपेक्ष लेखक भी था और इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है किताबुल हिंद। इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है किताब उल हिंद, एक इसकी प्रसिद्ध पुस्तक है और जिसे भारत का दर्पण माना जाता है। उस समय उस समय भारत का दर्पण कहा जाता था इस किताबुल हिंद पुस्तक को। तो आप इतनी बात याद रखेंगे मोहम्मद गजनवी के साथ में कि मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाला मुस्लिम विद्वान कौन था दोस्तों? तो अलबरूनी था। और ये क्या है, ये प्रथम मुस्लिम विद्वान था जिसने पुराणों का अध्ययन किया था। ये संस्कृत का महान विद्वान था, एक धर्मनिरपेक्ष निरपेक्ष लेखक था, ठीक है। और इसकी प्रसिद्ध पुस्तक का नाम क्या है? ये है आपकी किताबुल हिंद। मैं आगे डिस्कस करूंगा इसके विषय में। और इसे भारत का दर्पण भी कहा जाता है, आप याद रखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, तो याद रखेंगे मोहम्मद गजनवी के साथ भारत आने वाला मुस्लिम विद्वान कौन था? अलबरूनी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कराए निम्नलिखित में से मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह सौ बानवे में उत्तर भारत को जीता? ग्यारह सौ बानवे की बात कर रहा हूं, आपको बता दें ग्यारह सौ बानवे में तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था। तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे में, और ये किसके साथ लड़ा गया था? तो जलालुद्दीन मकबरनी, गजनी का महमूद, शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी, चंगेज खां। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी। यानी निम्नलिखित में से मध्य एशिया के किस शासक ने ग्यारह सौ बानवे में उत्तर भारत को जीता था? तो शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी ने जीता था, आप याद रखेंगे। तराइन का द्वितीय युद्ध था, ठीक, गौरी ने इस युद्ध को जीता था, ये याद रखेंगे। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित नामों को कलानुक्रम कलानुक्रम में व्यवस्थित करें और वह नीचे दिए गए कूट में सही उत्तर प्राप्त करें। कि चंगेज खां, आप नंबर एक चंगेज खां, नंबर दो मोहम्मद गजनवी, नंबर तीन मोहम्मद गौरी, नंबर चार तैमूर। ये इनके आने का क्रम पूछ रहा है कि कौन कैसे आया। तो दोस्तों सबसे पहले आने में उनके क्रम की बात करें, सबसे पहले आने वाला शासक कौन था? तो मोहम्मद गजनवी था, ठीक है। ये मोहम्मद गजनवी हो गया सबसे पहले, ये नंबर एक पे आया था।
ठीक। और ये मोहम्मद गौरी दूसरे नंबर पे आया था, उसके बाद तुरंत मोहम्मद गौरी आया था, उसके बाद चंगेज़ खां आया था, ये तीसरे नंबर पे आया था, ये तीसरे नंबर पे आया था, और तैमूर चौथे नंबर पे आया था। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन के अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा, तो ये बी हो जाएगा two three one four, two three one four, यानी पहले मोहम्मद गजनवी आया, फिर मोहम्मद गौरी आया, फिर चंगेज़ खान आया और फिर तैमूर आया। इनके क्रम की बात करें, जैसा कि मैंने बताया, मोहम्मद गजनवी एक हज़ार ईस्वी पूर्व में इसने पंजाब पर, पंजाब के शासक जयपाल पर आक्रमण किया था और उसी समय आया था। उसके बाद बात करें कि गौरी की बात कर लें तो गौरी जो था ये ग्यारह सौ तिरसठ में आया था, ग्यारह सौ तिरसठ से बारह सौ दो तक इसने शासन किया गौरी ने। उसके बाद चंगेज़ जो था वो बारह सौ इक्कीस में आया था और उसके बाद तैमूर आया था। तो ये आप याद रखेंगे इतनी डिटेल। तो इनके क्रम की बात पूछा, सबसे पहले कौन आया था, तो दोस्तों महमूद गजनवी आया था। गजनवी के बाद मोहम्मद गौरी आया था। याद रखेंगे गजनवी गौर है, मोहम्मद गौरी और है। मोहम्मद गजनवी पहले, फिर मोहम्मद गौरी आया था, उसके बाद चंगेज खान आया था, इल्तुतमिश के शासनकाल के समय आया था, उसके बाद तैमूर आए थे। ठीक है, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी है। आपसे पूछ रहा है ऐसा कौन मुस्लिम शासक, ऐसा कौन सा मुस्लिम शासक है जिसके सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की मूर्ति यानी देवी लक्ष्मी की आकृति छपी हुई है। दोस्तों ऑप्शन में है मोहम्मद गौरी, अलाउद्दीन खिलजी, अकबर, उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी एकमात्र मुस्लिम शासक था जिसके सिक्कों पर देवी लक्ष्मी की आकृति मिलती है। आपको याद रखेंगे देवी लक्ष्मी की आकृति किसके सिक्कों पर मिलती है, तो मोहम्मद गौरी के सिक्कों पर मिलती है। बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है कि मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था। तो ऑप्शन में है तराइन का युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में, तराइन का युद्ध ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में और कन्नौज का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। तो आपको बता दें दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सी, चंदावर का युद्ध हुआ था ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। उसी युद्ध में मोहम्मद गौरी ने जयचंद को पराजित किया था। जयचंद जो कि चंदावर की बात करें तो चंदावर ये क्षेत्र जो इटावा, आपका इटावा और कन्नौज के मध्य क्षेत्र है, यमुना नदी के निकट का, तो वहीं पर ये चंदावर का युद्ध हुआ था मोहम्मद गौरी और राजा जयचंद के मध्य, जिसमें राजा जयचंद जो थे वो पराजित हुए थे। आप ये भी याद रखेंगे, ये राठौर वंशी शासक थे। ठीक, तो मोहम्मद गौरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था, तो जयचंद चंद्र से याद रखो, चंद्र से चंदावर, तो चंद्र से चंदावर, जो राजा जयचंद कब पराजित किए, किस युद्ध में पराजित हुए थे, तो चंदावर का युद्ध था। कब हुआ था वो, ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था दोस्तों। ठीक है, इतना याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्न कथनों में कौन अलबरूनी से संबद्ध नहीं है। निम्न कथनों में कौन अलबरूनी से संबद्ध नहीं है, वह एक धर्मनिरपेक्ष लेखक था, मैंने पहले ही बताया, बिल्कुल करेक्ट है, ये तो करेक्ट हो गया आपका। उसका ग्रंथ उस समय के जीवंत भारत से प्रभावित था, बिल्कुल करेक्ट है। उसका जो ग्रंथ था एक तरीके किताबुल हिंद जो थी उस समय जीवंत भारत के अस्तित्व का चरित्र चित्रण करती थी। और वह संस्कृत का विद्वान था, ये भी बिल्कुल करेक्ट है। और वह त्रिकोणमिति का ज्ञाता, ये गलत है, वो त्रिकोणमिति का ज्ञाता नहीं है। तो ऑप्शन दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, डी। तो अगर आपसे पूछा जाए कि निम्नलिखित कथनों में कौन अलबरूनी से संबंध नहीं रखता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों डी, वह त्रिकोणमिति का ज्ञाता था, ये कथन गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कि इनमें से कौन गजनी राजवंश का संस्थापक था? गजनी राजवंश का संस्थापक पूछ रहा। ऑप्शन में अल्पतगीन है, महमूद है, सुबुक्तगीन है, इस्माइल है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन में काफी कंफ्यूजन होता है, कुछ लोग अल्पतगीन टिक करते हैं, कुछ लोग सुबुक्तगीन टिक करते हैं। आपको बता दें कि अल्पतगीन जो था ये गजनी राजवंश का संस्थापक माना जाता है, लेकिन अगर वास्तविक संस्थापक की बात करोगे तो वास्तविक संस्थापक सुबुक्तगीन माना जाता है। तो मोस्टली अगर आपसे कोई भी पूछे कि गजनी राजवंश का संस्थापक कौन है तो दोस्तों आप सुबुक्तगीन के ही टिक करिएगा, ठीक है, कि इसे वास्तविक संस्थापक माना जाता है। मोस्टली यही आंसर आयोग करेक्ट मानता है, सुबुक्तगीन। तो गजनी राजवंश का संस्थापक कौन था? तो सुबुक्तगीन था, आप याद रखेंगे। और ये अल्पतगीन का पुत्र था, ये जो अल्पतगीन है इसी का ये पुत्र था सुबुक्तगीन, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, भारत में सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी थे कहाँ से? करने का मतलब जो भारत में सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी थे वो कहाँ से आए थे या कहाँ के थे? गजनी के थे, गोर के थे, अरब के थे, उपयुक्त में से कोई नहीं। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अरब के। बहुत पूछा गया एग्जाम में क्वेश्चन है कि भारत में सर्वप्रथम मुस्लिम आक्रमणकारी कहाँ के थे, तो अरबवासी थे, याद रखेंगे अरब से थे, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, शाहनामा का लेखक कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। शाहनामा का लेखक कौन है? ऑप्शन में उतबी है, फिरदौसी है, अलबरूनी है, बरनी है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आपका फिरदौसी हो जाएगा। शाहनामा पुस्तक के लेखक फिरदौसी हैं। और आपको बता दें ये फिरदौसी को पूर्व का होमर कहा जाता है और ये सब बहुत ही महान लेखक थे एक दिल्ली सल्तनत के, जिन्होंने शाहनामा पुस्तक की रचना की है, ठीक है। तो याद रखेंगे फिरदौसी, शाहनामा का लेखक का कौन है, शाहनामा पुस्तक का लेखक कौन है, तो फिरदौसी हैं। और इन्हें पूर्व का होमर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पूर्व का होमर, पूर्व का होमर कहा जाता है, पूर्व का, ठीक। तो आप याद रखेंगे इन्हें पूर्व का होमर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह रहा वह शासक जिसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित होता है। बगदाद के अंतिम खलीफा, आप खलीफा नाम समझते हैं क्या, अंकित सर्वप्रथम नाम अंकित होता है। कह रहा ऐसा कौन सा शासक है जिसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम यानी सबसे पहले अंकित किया गया था, नाम पूछ रहा है। तो आपको पहले बता दें अंतिम खलीफा क्या होते हैं। तो दोस्तों खलीफा जो है ये अल्लाह के द्वारा भेजे गए दूतों में, जैसे पैगंबर मोहम्मद साहब थे वो एक दूत थे, तो पैगंबर के बाद इस्लामी समाज के सबसे बड़ा स्वामी जो हुआ वो खलीफा हुआ। आप याद रखेंगे कि अल्लाह ने पैगंबर मोहम्मद साहब को दूत के रूप में भेजा था और उनके बाद इस्लामी समाज का सबसे बड़ा जो स्वामी हुआ वो खलीफा कहलाए। और ये जो खलीफा थे वो एक तरीके से चार हुए थे, पैगंबर मोहम्मद साहब के बाद चार खलीफा हुए थे। उनमें से एक थे अबू बक्र थे, एक अली थे और एक उमर थे, एक उस्मान थे। आपको बता दें एक एक अबू, एक मिनट, अबू बक्र, एक अबू बक्र हो गया, एक अली हो गया, ठीक है, और एक आपके थे उस्मान हो गया, ठीक है, इसमें थोड़ा जगह नहीं है, मैं बता देता हूँ आपको, उस्मान, और दूसरे थे उमर, दूसरे उमर, यहाँ लिख देता हूँ, एक मिनट फिर से लिखता हूँ यहाँ पर, एक हो गया देखो अबू बक्र हो गया, अली हो गया, उस्मान हो गया और एक हो गए तुम्हारे उमर। ये जो चार खलीफा थे आप याद रखेंगे। तो याद रखेंगे खलीफा क्या होते हैं, तुमने बताया कि जैसे अल्लाह के बाद अल्लाह ने एक दूत के पैगंबर मोहम्मद साहब को दूत के रूप में भेजा था, उनके बाद इस्लामिक समाज का जो सबसे बड़ा स्वामी कहलाया वो एक तरीके से खलीफा थे। और ये पैगंबर मोहम्मद साहब के बाद चार खलीफा हुए थे, वो अबू बक्र थे, अली थे, उमर थे, उस्मान थे, ये चार खलीफा हुए थे, याद रखेंगे। और खलीफा इस्लाम का सर्वप्रथम शासक माना जाता है। खलीफा जो है वो इस्लाम का सर्वप्रथम शासक, एक तरीके से कह सकते हैं कि एकमात्र शासक कहा जाता है। और शासक और सुल्तान खलीफा के प्रतिनिधि होते थे, ये जो शासक होते थे, सुल्तान होते थे, ये खलीफा के प्रतिनिधि होते थे। मतलब जिन्हें खलीफा की मान्यता मिल जाती थी, मतलब जिन्हें खलीफा मान्यता दे देते थे, तो वे शासक जो थे वो सुल्तान कहलाते थे। जैसे कि इल्तुतमिश था, इल्तुतमिश पहला सुल्तान था जिसे खलीफाओं के द्वारा अनुमति प्राप्त हुई थी। तो इतनी बात याद रखेंगे। तो क्वेश्चन कर रहा है वह शासक जिसके सिक्के पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सर्वप्रथम अंकित हुआ है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन में आपको कुतुबुद्दीन ऐबक है, इल्तुतमिश है, अलाउद्दीन खिलजी है, अलाउद्दीन मसूद शाह है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन मसूद शाह। तो आप याद रखेंगे इतनी बात कि इस क्वेश्चन में इसका क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा, अलाउद्दीन मसूद शाह। अलाउद्दीन मसूद शाह जो था इसके सिक्कों पर बगदाद के अंतिम खलीफा का नाम सबसे पहले लिखा हुआ मिलता है, तो आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है किस वंश के सुल्तानों ने सबसे अधिक समय तक देश में राज्य किया। ऑप्शन में खिलजी वंश है, लोधी वंश है, दास वंश है, तुगलक वंश है। जैसे कि मैंने पहले बताया था तुगलक वंश ने भारत में चौरानवे वर्षों तक शासन किया था, आप याद रखेंगे। और लोधी वंश ने कितने वंश तक था, लोधी वंश ने जो शासन किया था, इसने जो शासन किया था ये छिहत्तर वंश तक शासन किया था। लोधी वंश ने छिहत्तर वंश तक किया था। खिलजी वंश की बात करें तो खिलजी वंश ने तीस वर्षों तक किया था, ठीक। और ये जो तुम्हारा मगलूक वंश है, दानिश गुलाम वंश, इसने कितने वर्ष तक शासन किया था, तो चौरासी वर्षों तक शासन किया था, आप याद रखेंगे। तो किस वंश के सुल्तान ने सबसे अधिक समय का देश में शासन किया, तो तुगलक वंश चौरानवे वर्ष तक, लोधी वंश छिहत्तर वर्ष तक, ये दास वंश जो है चौरासी वर्ष तक और खिलजी वंश तीस वर्ष तक इसने शासन किया था, आप याद रखेंगे इतनी बात। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर तो आप समझ ही गए होंगे क्या होगा कि आपसे पूछा किस वंश के सुल्तान ने सबसे अधिक समय तक देश में राज्य में शासन किया, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तुगलक वंश। क्या हो जाएगा, तुगलक वंश, चौरानवे वर्षों तक शासन किया था इसने। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से मध्यकालीन भारत की प्रथम महिला शासिका कौन थी या महिला शासक थी। ऑप्शन में रजिया सुल्तान है, चांद बीबी है, दुर्गावती है, नूरजहां है। तो महिला शासक की बात कर रहा है तो महिला शासक कौन थी दोस्तों, वो थी रजिया सुल्तान। वो कौन सी थी, रजिया सुल्तान जो थी वो प्रथम महिला शासक थी, इल्तुतमिश की ये पुत्री थी, ठीक, याद रखेंगे इल्तुतमिश की ये पुत्री थी, जिसे दिल्ली सल्तनत का एक तरीके से वास्तविक संस्थापक कहा जाता है। वैसे तो दिल्ली सल्तनत की स्थापना एक तरीके से कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, लेकिन अगर वास्तविक संस्थापक की बात करें तो हम इल्तुतमिश को कहते हैं। वास्तविक संस्थापक दिल्ली का इल्तुतमिश था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है गुलाम वंश का प्रथम शासक कौन था। ऑप्शन वही आ गया, इल्तुतमिश है, कुतुबुद्दीन ऐबक है, रजिया है, बलबन है। दोस्तों मैंने अभी बताया कि गुलाम वंश का प्रथम शासक की बात करेगा कुतुबुद्दीन ऐबक है, और अगर वास्तविक संस्थापक की बात करेगा तो इल्तुतमिश है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह रहा दिल्ली सल्तनत का वह सुल्तान जिसे लाख बख्श के नाम से जाना जाता है, वह सुल्तान बताना है जिसे लाख बख्श के नाम, लाख बख्श समझते हो मतलब जो अपनी दानी प्रवृत्ति के लिए जाना जाता है, मतलब जो दान देता है, अधिक अधिक दानशाली प्रवृत्ति का व्यक्ति है। ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत का वह सुल्तान जिसे लाख बख्श के नाम से जाना जाता है वो था आपका ऑप्शन में है इल्तुतमिश है, बलबन है, मोहम्मद बिन तुगलक है, कुतुबुद्दीन ऐबक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कुतुबुद्दीन ऐबक। क्यों कहा जाता है? क्योंकि ये दानी प्रवृत्ति का था, इसीलिए इसे लाख बख्श की, लाख बख्श के नाम से यानी लाख बख्श की उपाधि दी गई थी। आप याद रख सकते हैं ऐसे इस तरह, इस तरह से। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई थी? सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई थी? तो ऑप्शन में है उसके एक महत्वाकांक्षी कुलीन व्यक्ति ने छुरा मारकर हत्या कर दी थी, बिल्कुल गलत है, ऐसा कुछ नहीं हुआ था। पंजाब पर अधिकार पाने के लिए गजनी के शासक ताजुद्दीन इल्दौज, इल्दौज के साथ हुए युद्ध में उसकी मृत्यु हुई थी, बिल्कुल गलत है, ये भी ऐसा कुछ नहीं हुआ था। बुंदेलखंड के किले कालिंजर का घेरा डालते समय लगी चोट के कारण, चोट तो लगी थी लेकिन उसके कारण इसकी मृत्यु नहीं हुई थी, ये भी बिल्कुल गलत है। चौगान, चौगान खेलते समय घोड़े से गिरने के कारण, ये बिल्कुल करेक्ट है, ये घोड़े से चौगान खेलता था और चौगान जानते हो घोड़े से नहीं, वो एक तरीके से एक हॉकी लेकर के गेंद से ऐसे मारा जाता है, है ना, तो वो गेम होता है घोड़े से जो खेला जाता है हॉकी टाइप का बॉल जिसको बॉल से पुश किया जाता है, तो वो गेम होता है, तो उसको खेलते समय इसके घोड़े से गिरने के कारण इसकी मृत्यु हो जाती है। तो याद रखेंगे कुतुबुद्दीन ऐबक की मृत्यु कैसे हुई थी, तो चौगान खेलते समय घोड़े से गिरने के कारण हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह रहा दिल्ली का प्रथम मुसल मुस्लिम शासक कौन था? दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक पूछ रहे हैं। देखो दिल्ली का ऐसे प्रथम शासक की बात करें तो कुतुबुद्दीन ऐबक था, लेकिन जब प्रथम मुस्लिम शासक की बात करेगा तो ऑप्शन में कुतुबुद्दीन ऐबक है, इल्तुतमिश है, रजिया सुल्तान है, बलबन है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश। इल्तुतमिश जो था वो दिल्ली का प्रथम मुस्लिम शासक था। कुतुबुद्दीन ऐबक ये तुर्क था, है ना, लेकिन प्रथम मुस्लिम शासक कौन था तो इल्तुतमिश था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दिल्ली का वह सुल्तान जो मंगोल नेता चंगेज खान का समकालीन था, मंगोल नेता चंगेज खान का समकालीन था, जो कि मैंने बताया चंगेज खान ये 1221 ईस्वी में आया था, ये कौन अलाउद्दीन जलालुद्दीन मकबरनी का पीछा करते हुए ये दिल्ली, दिल्ली तक पहुंच गया था, सिंधु नदी के तट तक, ठीक है, परंतु इल्तुतमिश ने इसे वापस कर दिया था कि ऐसा कुछ नहीं है यहाँ पर। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा किसके शासनकाल में आया था, तो इल्तुतमिश के शासनकाल में आया था। तो दिल्ली का वह सुल्तान जो मंगोल नेता चंगेन खान, चंगेज खान का समकालीन था तो इल्तुतमिश था, और ये सिंधु नदी के तट तक पहुंच गया था दिल्ली में। जलाल क्या जलालुद्दीन मकबरनी कुछ है नाम, मकबरनी तक, ये मकबरनी कंफर्म है, मकबरनी का पीछा करते हुए आया था ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा कि किसके शासनकाल में मंगोल पहली बार सिंध के तट पर देखे गए थे? तो बात क्वेश्चन वही आ गया कि ऑप्शन में बलबन है, इल्तुतमिश है, कुतुबुद्दीन ऐबक है, रजिया सुल्तान। जाहिर सी बात जिसके समकालीन होगा उसी के शासनकाल में देखा गया होगा, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इल्तुतमिश। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार नियुक्त किया था किसे? इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार किसे नियुक्त किया? एवाज को, नसरुद्दीन मोहम्मद को, अली मर्दान को, मलिक जानी को। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मलिक जानी को। इल्तुतमिश ने बिहार में अपना पहला सूबेदार अगर किसी को नियुक्त किया, नियुक्त किया था तो वो था मलिक जानी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, रजिया बेगम को सत्ताच्युत यानी सत्ता से हटाने हटाने में किसका हाथ था? सत्ता में हटाने का किसका हाथ था पूछ रहा ऑप्शन में। ऑप्शन में अफगानों का, मंगोलों का, मंगोल तो आए थे वापस हो गए थे, मंगोलों को कोई एक तरीके से हाथी हाथी नहीं था, तुर्कों का, अरबों का, तो एक तरीके से दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तुर्कों का, ठीक है ना। तो रजिया बेगम को उनके पद से यानी सत्ता से हटाने का जो कार्य किया था उसमें हटाने में जो इनका प्रबल हाथ था वो थे तुर्क थे, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम क्या? दिल्ली के सुल्तान बलबन, आपको बता दें दिल्ली दिल्ली सल्तनत में कुछ महान शासक हुए हैं, जैसे कि बलबन मगलूक वंश की बात करें तो मगलूक वंश में जैसे कि इल्तुतमिश हो गया, बलबन हो गया और रजिया सुल्तान हो गई और कुतुबुद्दीन ऐबक, ये चार जो हैं हुए तो बहुत सारे हैं, लेकिन ये चार जो थे ये काफ़ी महान शासक हुए हैं, जिनमें से आप इल्तुतमिश और बलबन का नाम तो जरूर याद रखें, इनके बारे में बहुत सारे क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो दिल्ली के सुल्तान दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम क्या था? जलालुद्दीन था, बलबन था, इल्तुतमिश था, गयासुद्दीन बलबन था, कुतुबुद्दीन था, क्या था? दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गयासुद्दीन बलबन। दिल्ली के सुल्तान दिल्ली के सुल्तान बलबन का पूरा नाम क्या था? तो गयासुद्दीन था, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, मैंने बहुत ही ढूंढ के रखा है इन क्वेश्चन को आपके लिए, ठीक है। तो कह रहा है दिल्ली के किस सुल्तान के विषय में कहा गया है कि उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ऐसा कौन सा शासक है जिसके विषय में कहा जाता है उसने रक्त और लौह की नीति अपनाई है। ऑप्शन में इल्तुतमिश है, बलबन है, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी है, फिरोज शाह तुगलक है, ये दो बार मेंशन हो गया है, इसको छोड़ दीजिए। तो कह रहा है कि ऑप्शन में कौन है, चार ऑप्शन दिए, इल्तुतमिश, बलबन, जलालुद्दीन फिरोज खिलजी, फिरोज शाह तुगलक। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बलबन। बलबन जो था रक्त और लोह की नीति अपनाने वाला दिल्ली सल्तनत का एक मात्र शासक है बलबन। कहते हैं कि ये जब अपने सामने असहायों और अपंगों को देखता था तो इसका कहता है, ये किसी कहता था कि जब मैं असहाय और अपंगों को देखता हूँ तो मेरा हाथ स्वतः मेरी तलवार पर चला जाता है और मेरा मेरी इच्छा होती है कि मैं इस कमजोरी को इस धरा से हमेशा के लिए मुक्त कर दूँ। मतलब एक तरीके से इसकी नीति थी कि अगर इससे मान लीजिए कोई गरीब है तो उसको वहाँ से समाज की नीति थी कि उसको समाप्त कर दो, गरीबी अपने आप समाप्त हो जाएगी। एक तरीके से इसकी एक तरीके से ये नीति थी, समझने के लिए मैं बता रहा हूँ इसकी नीति क्या थी कि इसे गरीबी अगर है तो इसका मायने था कि गरीबी ना खत्म करो, गरीब खत्म कर दो, गरीबी अपने आप खत्म हो जाएगी, इसकी ये पॉलिसी थी, ठीक है। तो रक्त और लोह की नीति अपनाने वाला शासक कौन था दिल्ली सल्तनत का? तो बलबन था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह रहा जिल जिल अल्लाह जो राज जो राजाधिकार संबंधी अवधारणा है किससे संबंधित है? तो ऑप्शन में बलबन है, बहलोल लोदी है, फिरोज तुगलक है, इल्तुतमिश है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बलबन। ये सब महान काम बलबन ने ही किए थे, स्वयं को अपना सुल्तान घोषित कर लेना, है ना, जिल अल्लाह घोषित कर लेना, स्वयं को अपना खलीफा का एक तरीके से हिमायती बताना, ये सब काम बलबन के ही थे, ठीक, ये स्वयं कर लेते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, तुर्कान चहलगानी का उल्लेख सबसे पहले किया गया, तुर्कान चहलगानी का उल्लेख सबसे पहले कहाँ किया गया है? किताबुल रेहला में किया गया है, फुतू अल सलातीन में किया गया है, तबकात नासरी में किया गया है, खजाइनुल फुतू में किया गया है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फुतू अल सलातीन। ये फुतू अल सलातीन पुस्तक है जिसमें तुर्क चहलगानी का उल्लेख किया गया, आप याद रखेंगे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, ये तुर्क चहलगानी किससे संबंधित है? तो ये बलबन से संबंधित है, आप ये भी याद रखेंगे। ये संबंधित किससे है? तो ये बलबन से संबंधित है, बलबन।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित सुल्तानों में किसने गढ़मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक बताया? मैंने बताया ना, स्वयं को अपने आप को खलीफा का सहायक बता दिया है। तो एक आने वाला महान कार्य महान शासक कौन था? ऑप्शन में बलबन है, कैकुबाद है, जलालुद्दीन खिलजी में से कोई नहीं। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बलबन। ये सब महान कार्य कौन करते थे? बलबन करते थे। स्वयं को बहुत ही मतलब एक तरीके से अहंकारी एक तरीके से शासक था ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था जिसने नियमित सिक्के जारी किए तथा दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी घोषित किया? आपको बता दें कि जब ममलूक वंश यानी कि गुलाम वंश की स्थापना हुई तो इसकी स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी और उसमें लाहौर को अपनी राजधानी बनाया था। उसके बाद जो इल्तुतमिश जो कि दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक था, इसने अपने लाहौर से राजधानी को दिल्ली ट्रांसफर कर दिया था, यानी कि दिल्ली तो एक तरीके से दिल्ली का प्रथम सुल्तान जिसने नियमित सिक्के जारी कर दिल्ली को अपने साम्राज्य की राजधानी बनाया, तो वो कौन सा था? तो इल्तुतमिश था। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इल्तुतमिश हो जाएगा। ठीक, गुलाम वंश की पहले राजधानी क्या थी? लाहौर। और इल्तुतमिश ने अपनी राजधानी बाद में क्या बनाई? दिल्ली। और तभी से ये एक तरीके से दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक कहलाया। चंगेज खां के अधीन मंगोल ने भारत पर आक्रमण किया था। चंगेज खां के अधीन मंगोलों ने भारत पर आक्रमण कब किया था? तो बलबन के शासनकाल के समय, फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल के समय, इल्तुतमिश के शासनकाल के समय, मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल के समय। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इल्तुतमिश के शासनकाल के समय। यानी चंगेज खां मैं पहले ही बता चुका हूँ, चंगेज खां जलालुद्दीन मकबर्नी का पीछा करते हुए सिंधु नदी के तट तक पहुंचा था इल्तुतमिश के शासनकाल में। ये इल्तुतमिश का एक तरीके से समकालीन था। इसने अपना एक राजदूत पूछा था, इल्तुतमिश के दरबार में भेजा था जानकारी के लिए। इल्तुतमिश ने उसके राजदूत की हत्या करवा दी थी और उसे वापस कर दिया था, वहीं से सिंधु नदी के तट से ही वापस भेज दिया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह रहा गुलामों का गुलाम किसे कहा जाता है? गुलामों का गुलाम किसे कहा? आपको बता दें कि मोहम्मद गौरी का गुलाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, जिसने कि गुलाम वंश की स्थापना की थी। और ये जो इल्तुतमिश था ये कुतुबुद्दीन ऐबक का गुलाम था, इसलिए इसे गुलामों का गुलाम कहा जाता है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? वो इल्तुतमिश। गुलामों को गुलाम किसे कहा जाता है? तो इल्तुतमिश को कहा जाता है, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा निम्न मुस्लिम सुल्तानों में किस एक ने मूल्य नियंत्रण पद्धति को पहली बार लागू किया था? आप याद रखेंगे मूल्य नियंत्रण पद्धति की बात कर रहा है। मूल्य नियंत्रण पद्धति की बात कहे या बाजार वितरण पद्धति की बात कहे तो ये सब चालू करने वाला कौन सा था? ऑप्शन में अलाउद्दीन खिलजी है, इल्तुतमिश है, मोहम्मद बिन तुगलक है, शेरशाह सूरी है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी था जिसने मूल्य नियंत्रण पद्धति या बाजार वितरण प्रणाली लागू की थी, आप याद रखेंगे दोनों। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि अलाउद्दीन खिलजी के आक्रमण के समय देवगिरी का शासक कौन था? करा अलाउद्दीन खिलजी ने जब आक्रमण किया तो उसमें देवगिरी का शासक कौन था? ऑप्शन में रामचंद्र देव हैं, प्रताप रुद्र देव हैं, मलिक काफूर है, राणा रतन सिंह हैं। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? रामचंद्र देव। रामचंद्र देव जो थे वो अलाउद्दीन खिलजी ने जब आक्रमण किया था उस समय देवगिरी का शासक था, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा कि जब उसने राजत्व प्राप्त किया तो वह शरीयत, शरीयत आपको पता है इस्लाम के कुछ कानून होते हैं, शरीयत के नियमों व आदेशों से पूर्णतया स्वतंत्र था, मतलब वो उनसे नहीं मानता था।
बर्नी का यह कथन किस सुल्तान के बारे में है? दोस्तों ऑप्शन में इल्तुतमिश है, बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद तुगलक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह कौन सा सुल्तान नया धर्म चलाना चाहता था? ऐसा कौन सा सुल्तान है जो एक नया धर्म चलाना चाहता था परंतु उलेमा लोगों ने विरोध कर दिया। ये मुसलमान में उलेमा वर्ग होता था तो उसने क्या कर दिया, इसका विरोध कर दिया। तो ऑप्शन में बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है, इल्तुतमिश है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी था जो एक नया धर्म चलाना चाहता था परंतु उलेमा लोगों ने इसका विरोध किया, अंततः उसने इसको अपने इस विचार को त्याग दिया था। ठीक, तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दिल्ली के किस सुल्तान ने सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की थी? सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण की थी। ऑप्शन में बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है, सिकंदर लोदी है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। सिकंदर ए सानी की उपाधि धारण करने वाला कौन शासक था? खिलजी वंश का एकमात्र शासक था अलाउद्दीन खिलजी, जिसे सिकंदर ए सानी की उपाधि को धारण किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि निम्नलिखित में से किस मध्यकालीन शासक ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली प्रारंभ की थी? अभी मैंने बताया सार्वजनिक वितरण प्रणाली कह लो या बाजार पद्धति कह लो, तो इसको लागू करने वाला प्रथम शासक कौन था? अलाउद्दीन खिलजी था। ऑप्शन में बलबन है, फिरोज शाह तुगलक है, मोहम्मद बिन तुगलक है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह किस शासक के बारे में कहा जाता है कि उसने भूमि कर को उत्पादन के पचास प्रतिशत तक कर, कर, कर दिया था। मतलब भूमि उत्पादन होगा जिसका 50 प्रतिशत तक केवल कर के रूप में दिया जाएगा। ऐसा करने वाला प्रथम शासक कौन था? तो बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है, फिरोज शाह तुगलक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? अलाउद्दीन खिलजी। अलाउद्दीन खिलजी था जिसने भूमि कर को उत्पादन को 50 प्रतिशत तक कर दिया था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा तेरह सौ छह ईस्वी के बाद अलाउद्दीन खिलजी के समय में दिल्ली के सुल्तान तथा मंगोलों के बीच, दिल्ली के सुल्तान तथा मंगोलों के बीच सीमा क्या थी? ऑप्शन में व्यास नदी है, रावी नदी है, सिंधु नदी है, सतलुज नदी। तो दोस्तों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? सिंधु नदी। मैंने बताया मंगोल इल्तुतमिश के शासनकाल में सिंधु नदी के तट तक आए थे, तो आप याद रखेंगे इनकी सीमा कौन सी थी? दिल्ली सुल्तान, दिल्ली के सुल्तान तथा मंगोलों के बीच सीमा क्या थी? तो सिंधु नदी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, निम्नलिखित में से किस सुल्तान ने बाजार सुधार लागू किया था? बात वही आगे, बाजार बाजार सुधार लागू करने वाला शासक कौन था? तो ऑप्शन में क्या है? अलाउद्दीन खिलजी हो जाएगा करेक्ट आंसर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान शासक जो खगोल शास्त्र, गणित एवं आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्याओं में माहिर था, आप उसका नाम बताना है आपको। ऑप्शन में दोस्तों क्या है? ऑप्शन में इल्तुतमिश है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है, सिकंदर लोदी है। तो दोस्तों आपको बता दें इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? मोहम्मद बिन तुगलक होगा। ये मोहम्मद बिन तुगलक था, ये काफी विद्वान व्यक्ति था और इसे खगोल शास्त्र, गणित एवं आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्याओं में ये माहिर था। और एक तरीके से कह दें कि ये उस समय का एक तरीके से इसको अरस्तु कहा जाता था। एक तरीके से ये मोहम्मद बिन तुगलक को अपने युग का अरस्तु कहा जाता था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करें मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से ले गया था। हमने बताया कि पहले लाहौर राजधानी राजधानी थी गुलाम वंश की। उसके बाद इल्तुतमिश ने उसे दिल्ली कर दी थी। उसके बाद मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ ले गया था? तो ये दौलताबाद ले गया था। करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? दौलताबाद। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, दिल्ली के किस सुल्तान ने एक पृथक कृषि विभाग अमीर ए कोही, एक कृषि विभाग की बात कर रहे हैं, उस कृषि विभाग का नाम क्या? अमीर ए कोही की स्थापना की एवं फसल चक्र की योजना बनाई। तो दोस्तों ऑप्शन में इल्तुतमिश है, बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मोहम्मद बिन तुगलक। आपको बता दें कि एक कृषि विभाग अमीर ए कोही नामक जो कृषि विभाग था, इसे इसके जो संस्थापक है यानी इसे स्थापित करने वाला जो शासक था वो मोहम्मद बिन तुगलक था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? ऑप्शन में अकबर है, अलाउद्दीन खिलजी है, बहलाल लोदी है, मोहम्मद बिन तुगलक है। तो दोस्तों आपको बता दें सांकेतिक मुद्रा जारी करने वाला शासक जो था वो मोहम्मद बिन तुगलक था। सांकेतिक मुद्रा जारी करने वाला शासक कौन था दिल्ली सल्तनत का एक तरीके से? तो मोहम्मद बिन तुगलक था, आप याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा होली त्योहार के सार्वजनिक उत्सव में भाग लेने वाला, होली त्योहार के सार्वजनिक उत्सव में भाग लेने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? ऑप्शन में फिरोज शाह तुगलक है, मोहम्मद बिन तुगलक है, सिकंदर लोदी है, इब्राहिम लोदी है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? मोहम्मद बिन तुगलक। यानी दिल्ली दिल्ली का प्रथम सुल्तान था मोहम्मद बिन तुगलक, जो कि होली के त्यौहार में सार्वजनिक रूप से शामिल होता था, याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, कह दिल्ली का कौन सुल्तान अशोक स्तंभ को दिल्ली लाया था? दिल्ली का कौन सा सुल्तान है जो अशोक स्तंभ को दिल्ली लेकर के आया था? ऑप्शन में फिरोज शाह तुगलक है, जलालुद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है, कुतुबुद्दीन ऐबक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक जो था वो दिल्ली का एक सुल्तान है जिसको अशोक स्तंभ को दिल्ली लेकर के आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा इतिहासकार बदायूनी ने किसकी मृत्यु पर कहा था कि सुल्तान को अपनी प्रजा और प्रजा को सुल्तान से, सुल्तान को अपनी प्रजा और प्रजा को अपनी सुल्तान से मुक्ति मिल गई? अलाउद्दीन खिलजी के विषय में, बलबन के विषय में, इल्तुतमिश के विषय में, मोहम्मद बिन तुगलक के विषय में। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा मोहम्मद बिन तुगलक। तो मोहम्मद बिन तुगलक था जिसके विषय में बदायूनी ने कहा है कि सुल्तान को अपनी प्रजा और प्रजा को अपने सुल्तान से फुर्सत मिल गई, यानी मुक्ति मिल गई। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा बेरोजगारों के सहायतार्थ, बेरोजगारों की सहायता के लिए दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से किसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी? आप याद रखेंगे, दिल्ली के निम्नलिखित सुल्तानों में से रोजगार कार्यालय की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन में बलबन है, अलाउद्दीन खिलजी है, मोहम्मद बिन तुगलक है, फिरोज शाह तुगलक है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक है जिसने रोजगार कार्यालय की स्थापना की थी। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना की थी अलाउद्दीन खिलजी ने की थी, बलबन ने की थी, फिरोज शाह तुगलक ने की थी, इल्तुतमिश ने की थी। तो आपको बता दें पीडब्ल्यूडी की स्थापना करने वाला दिल्ली का पहला शासक जो था वो फिरोज शाह तुगलक था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, करा हक हब्क हब्क ए सर्व अथवा सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान था। आपको बता दें नहरें निर्माण करने वाला, सर्वाधिक नहरों का निर्माण कराया था फिरोज शाह तुगलक ने, और सर्वाधिक सिंचाई कर लगाने वाला ये जो हब के सर्व अथवा सिंचाई कर लगाने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान कौन था? तो ऑप्शन में क्या हो जाएगा, ये चार दिए हैं, अलाउद्दीन खिलजी, गयासुद्दीन तुगलक, मोहम्मद बिन तुगलक, फिरोज शाह तुगलक। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक, क्योंकि नहरों का निर्माण इसी ने कराया था और जब नहरों का निर्माण कराया था तो उसी के पानी से सिंचाई होती थी, जिसके लिए वो सिंचाई कर लेता था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है दिल्ली के किस सुल्तान ने इस उद्देश्य से एक अनुवाद विभाग का अनुवाद विभाग की स्थापना की कि उससे दोनों संप्रदायों के लोगों में एक दूसरे के विचारों की समझ बेहतर हो सके। तो ऑप्शन में अलाउद्दीन खिलजी है, फिरोज शाह तुगलक है, इल्तुतमिश है, सिकंदर है, लोधी है। तो दोस्तों इसका करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा फिरोज शाह तुगलक। फिरोज शाह तुगलक था जिसने एक अनुवाद विभाग की स्थापना की थी, याद रखेंगे आप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन और इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत के तुगलक राजवंश का अंतिम शासक निम्नलिखित में से कौन था? तुगलक तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? ऑप्शन में फिरोज शाह तुगलक है, गयासुद्दीन तुगलक है, नसरुद्दीन महमूद है, नुसरत शाह है। दोस्तों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नसरुद्दीन महमूद। तो दिल्ली सल्तनत में तुगलक राजवंश का अंतिम शासक कौन था? नसरुद्दीन महमूद था। तो ये क्वेश्चन मैंने दिल्ली सल्तनत के अंतर्गत जो मुझे सौ क्वेश्चन डिस्कस करने थे उसके तहत मैंने पचास क्वेश्चन आपके साथ में आज डिस्कस कर लिए हैं, जो कि आपको कब समझ में भी आ गया होगा अच्छे से। ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है और इसके जो पचास क्वेश्चन है मैं इसके पार्ट टू में लेकर के आऊँगा, तो आप उसे ज़रूर देखिएगा। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को पुश कर लीजिए ताकि आपको आने वाले मेरे हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन प्रॉपर मिलती रहे। और इस वीडियो के लेक्चर की पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप मेरा telegram channel ज्वाइन कर सकते हैं, जिसका लिंक जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो please like, subscribe and share. धन्यवाद।